दिसंबर के महीने में मानो जंग छिड़ी हुई है। थिएटर में एनिमल ने चीड़ फाड़ कर रखी है। संसद में डेमोक्रेसी के चीथड़े उड़ रहे हैं और Social Media पर sandeep maheshwari और vivek bindra एक दूसरे के कपड़े फाड़ रहे हैं। अब थिएटर और संसद में क्या हो रहा है, उसका प्रभाव आपकी जिंदगी पर डायरेक्टली पड़ेगा या नहीं? लेकिन संदीप और Vivek के फाइट से, उसके नतीजे से लाखों युवकों की जिंदगी पर इंपैक्ट पड़ सकता है, क्योंकि ये जो ड्रामा हो रहा है, तू तू मैं मैं चल रहा है, तू फ्रॉड है, मैं सत्य बोल रहा हूं, ये केवल एक बंदे की बात नहीं हो रही, उसे एक्सपोज करने की बात नहीं हो रही, ये पूरे सिस्टम की कहानी है जो बड़े-बड़े बातें, बड़ी-बड़ी गाड़ियां, एस्पिरेशनल लाइफस्टाइल दिखाकर, सपने झूठे दिखाकर बेरोजगार नौजवानों को भटकाते हैं, फुसलाते हैं, उनकी आर्मी बनाते हैं या फिर उनको काटते हैं या फिर उनका काटते हैं जेब। समझाता हूं कैसे, लेकिन शुरू करने से पहले मैं ये बता देना चाहता हूं कि देशभक्त किसी एक यूट्यूबर के कैंप में नहीं है या आज तक किसी के पॉलिटिकल कैंप में तो ना घुसे, तो किसी यूट्यूबर के कैंप में तो हम जाने वाले नहीं। हमारा कैंप देश है, हमारी पार्टी भारत है और भक्त हम सिर्फ देश के हैं। लेकिन इस sandeep maheshwari वर्सेस vivek bindra की लड़ाई में किसी की भक्ति तो सिर्फ पैसों के लिए है। कोई तो गलत काम कर रहा है, देश के युवाओं को बुद्धू बना रहा है, उनका बहुत बड़ा सी काट रहा है। और ये मैं किसी यूट्यूबर की बात सुनकर यहाँ नहीं कह रहा हूँ, बल्कि आज का पूरा हमारा ओपिनियन, आज का पूरा एपिसोड ऐसे एक व्यक्ति के रिसर्च पर आधारित है जो एजुकेशनल कैंप के बारे में बहुत कुछ जानता है, उसे बहुत कुछ मालूम है। SCAM कौन कर रहा है, कैसे हो रहा है, उसका खुलासा अभी करते हैं। एपिसोड पर पहले थोड़ा सा कॉन्टेक्ट समझने की कोशिश कर लेते हैं। हमारे ये जो दो मेन किरदार हैं, ये कौन हैं और ये लड़ाई कैसे उत्पन्न हुई, ये SCAM कैसे बाहर आया, पहले ये दो मिनट समझ लेते हैं। sandeep maheshwari एक जाने माने यूट्यूबर हैं। इंडिया के टॉप मोटिवेशनल स्पीकर में इनका नाम आता है। स्टूडेंट संदीप सर के दीवाने हैं, इनका कहना खूब ध्यान से सुनते हैं। उधर vivek bindra इंडिया के नहीं कहा जाता, दुनिया के बिगेस्ट business youtuber हैं। इनके माने तो इन्होंने बड़े-बड़े लोगों को, बड़ी-बड़ी कंपनियों को सही रास्ता दिखाया है। बिजनेस के सारे राज इन्हें मालूम है और अगर देश के नौजवान बच्चे इन्हें चालीस पचास हजार दे दें तो vivek bindra इन्हें भी ऐसा मंत्र दिखा देंगे, सुना देंगे कि वो लाखों में कमाएंगे, पैसे ही पैसे। कुछ दिन पहले तक सब कुछ ठीक चल रहा था, सब चंगा सी था। संदीप सर मोटिवेशनल कर रहे थे, Bindra सर लखपति बना रहे थे अपना बड़ा वाला कोर्स बेचकर। इनफैक्ट sandeep maheshwari के इंस्पिरेशनल शो पर Vivek लोगों को इंस्पायर करने के लिए भी आए, तो ऐसा नहीं लगा दोनों के बीच में कोई अनबन थी या जानी दुश्मन थे। लेकिन फिर हाल ही में संदीप सर के शो में कुछ स्टूडेंट ने इन्हें बताया कि कैसे एक बड़े बिग यूट्यूबर ने इनकी बड़े तरीके से काटी है, जेब काटी है। चालीस पचास हजार के कोर्स के नाम पर एक स्कीम करवा दिया, जहां एंटरप्रेन्योरशिप के आड़ में उन्हें वही कटिंग एज कोर्स आगे लोगों को चिपकाना था, जिससे कि उनके पैसे वापस आए। सिंगल भाषा में इसे मल्टी लेवल मार्केटिंग या पिरामिड स्कीम कहा जाता है। सरकार इसे अलाउ नहीं करती है और ऐसा काम एजेड ही हजारों बच्चों से कर रहे हैं।
संदीप सर सुनकर हैरान, क्योंकि अगर ये बात सच है तो ये SCAM तो हंड्रेड करोड़ का हो सकता है। अब मजे की बात है कि अभी तक ये सारा कार्यक्रम होता है, यूट्यूब पर शोज आता है, किसी का नाम नहीं लिया जाता, लेकिन समझदार को तो इशारा काफी है कि कौन से ये बड़े बिग यूट्यूबर की बात हो रही। संदीप सर की भी इतनी रिच है, इतनी फॉलोइंग है कि बात फैल जाती है, लोग two plus two two A B formula निकाल लेते हैं। sandeep maheshwari का दावा है कि उन्होंने तो किसी का नाम नहीं लिया, लेकिन Bindra फिर भी उन्हें बार-बार कांटेक्ट करने की कोशिश करते हैं। उनके घर और उनके दफ्तर पर लोग भेजते हैं अपने ऑफिस से कि एक बार हमसे भी बात करो, हमारा भी पक्ष सुनो, मैटर को सुलझाते हैं। यहाँ तक कि लीगल धमकी भी दी गई थी। sandeep maheshwari कह रहे हैं, लगता है कि इस दबाव में sandeep maheshwari और भी उत्तेजित हो गए और इस बार vivek bindra का नाम लेकर सबको बता दिया, Bindra की पोल खोल दी और ये मांग की कि Bindra जी ये सारा जो कलेक्ट किया है, ये जो बच्चों से पैसा लिया है, इसको वापस करो। पांच सौ करोड़ रुपए तो आपने उठाए हैं, इसे वापस करो। तिल मिलाकर vivek bindra भी वीडियो लॉन्च कर देते हैं, दावा करते हैं कि उनके account Ernst and Young audit करते हैं, अंटू चंटू कंपनी नहीं, Ernst and Young global standard से उनका बिजनेस चलता है। और sandeep maheshwari ये सब इसलिए कर रहे हैं क्योंकि उनके व्यूज कम आ रहे हैं, चैनल पर उनको व्यूज चाहिए थे, मोटिवेशन का धंधा चल नहीं रहा था, इसलिए मुझे टारगेट किया जा रहा है, Bindra कहते हैं। अब जो कोर एलिगेशन थे उनका तो क्लियर जवाब नहीं दिया, लेकिन फिर से ऑफर दिया, अरे साथ बैठते हैं, आपस में बात करते हैं, मैटर सुलझाते हैं। ये सब ठीक वही बर्ताव है जब पुलिस वाला आपको पकड़ लेता है। लाइसेंस रजिस्ट्रेशन आपके पास होती नहीं, आप पुलिस वाले को साइड में ले जाने की कोशिश करते हो। फाइनल अटैक फिर sandeep maheshwari की तरफ से आता है, आप तो बस चौक होल्ड कर दिया जाता है, stopvivekbindra का हैशटैग लॉन्च कर दिया जाता है। sandeep maheshwari अपने फॉलोअर्स से कहते हैं कि Vivek को रिपोर्ट करो, मिनिस्ट्री अथॉरिटी के सामने इसको खींच कर ले आओ, इसे रोको, यह देश से जाने वाला है, ये भाग जाएगा। जो बंदा कल तक आपके शो में गेस्ट था, आज आप उसके खिलाफ लीगल एक्शन डिमांड कर रहे हो।
एकदम इन्होंने वक्त बदल दिया, जज्बात बदल दिए, जिंदगी बदल दी।
तो क्या vivek bindra गलत काम कर रहे हैं? इसका सच जानने के लिए मैं sandeep maheshwari से नहीं, मैंने Maheshwer Peri से बात की, जिन्हें ऐसे एजुकेशनल कोर्सेज के बारे में बहुत मालूम है। अब आप पूछोगे ये पेरी कौन है? sandeep maheshwari के बारे में तो सुना था, Maheshwer Peri कौन है? यूट्यूबर तो है नहीं, वायरल तो है नहीं, लेकिन the founder chairman of Careers 360 Peri वो बंदा है जिसने अकेले अपने बूते पर IIPM और Arindam Chaudhary से लोहा लिया था। बहुत साल पहले इनके public litigation cases legendary court में दिल्ली हाई कोर्ट ने फाइनली एक रूलिंग दी थी कि IIPM अपने को मैनेजमेंट इंस्टीट्यूशन ही नहीं कह सकता है। और 2015 में और भी कोर्ट से ऑर्डर्स आए जिसके चलते IIPM को अपने सारे कैंपस बंद करने पड़े। शटर डाउन पूरे बिजनेस का एक बंदे की वजह से। पेरी ने अब vivek bindra पर कई कड़े सवाल उठाए हैं। ठीक है, मोटिवेशन, नेशनलिज्म, इजी मनी के नाम पर आपने बहुत सारे व्यूज छाप ली, यूट्यूब अर्निंग कर ली, लेकिन आपने बेचारे नौजवानों को किस बेसिस पर बिजनेस का कोर्स सिखाया, कौन सा बिजनेस करवा रहे हैं, उसके डिटेल्स जरा बताओ और पैसे कैसे कमा रहे हो। सबसे पहले आपने टेन डे एमबीए प्रोग्राम कैसे लॉन्च कर दिया? एमबीए डिग्री कोई भंडारे में मिलता है क्या? कल कोई टेन मिनट एमबीए भी लॉन्च कर देगा, ऐसे थोड़ा ना हो सकता है। दूसरा, Bindra होते कौन है एमबीए देने वाले? खुद को doctorate and philosophy from Open international university for complementary medicine से हैं। ये यूनिवर्सिटी श्रीलंका में है। यूनिवर्सिटी की वेबसाइट आज की डेट पर खुलती नहीं है, लेकिन चलो डॉक्टर का टैग लग गया, उपाधि तो मिल गई, लोग उसी पर इंप्रेस हैं। तीसरा, Bindra के प्रोग्राम लॉन्च किया इंटरनेशनल बिजनेस कंसल्टेंट या आईबीसी। दावा यह है कि एक लाख से बीस लाख रुपए प्रति माह आप कमा सकते हो। ये कोर्स करने के बाद आईआईएमबी की क्या जरूरत है? Bindra school of business year. लेकिन जैसा कि sandeep maheshwari के शो में ये बात सामने आई, पचास हजार के फी देने के बाद आप बड़ा बिजनेस नहीं चलाते हो, आप एक छोटे से सेल्समैन बन जाते हो। इस फार्मूला से Bindra के तो खैर अच्छे दिन हैं। फीस के पैसे कमाओ, कोर्स आगे बिकता है तो कमीशन भी कमाओ। पेरी कहते हैं कि इससे ज्यादा बदतर एफिलिएट या मल्टी लेवल मार्केटिंग SCAM आपको मिल ही नहीं सकता है। तो उन्होंने बहुत क्लियरली इसको एक SCAM कहा है। Maheshwer Peri ने vivek bindra के अकाउंट भी खोल डाले। उसको देखकर हमें भी काफी दिक्कत हो रही है। स्टूडेंट को कुछ मिले या ना मिले, Bindra तो नोट छाप रहे हैं। Course fee, non refundable, franchise fee सब मिलाकर सिर्फ फाइनेंशियल ईयर 2023 में Bindra ने 300 करोड़ रुपए कमाए। इसमें से नॉन रिफंडेबल फ्रेंचाइजी फी 227 करोड़, ये दावा है पेरी का। sandeep maheshwari ने तो vivek bindra को चैलेंज ऑलरेडी कर ही दिया है, लेकिन Bindra को शायद खतरा ज्यादा Maheshwari पेरी से है, क्योंकि पेरी ने अब कह दिया है कि मैंने ट्वीट किया है, अगर vivek bindra उनके खिलाफ केस लॉन्च करते हैं तो लॉन्च करें, मैं पीछे हटने वाला नहीं हूं, मैं सीधा इसको कोर्ट रूलिंग तक खींच लूंगा, ठीक जैसे उन्होंने IIPM के Arindam Chaudhary के साथ किया था। कोर्ट से केस चला और फिर IIPM को बंद करवा दिया। पेरी पहले भी फेमस और अमीर एजुकेशनल से नहीं डरे थे, आज भी नहीं डरेंगे। पेरी ने बात करते समय एक बात बड़ी इंटरेस्टिंग कही। Arindam Chaudhary और vivek bindra में एक कॉमन फैक्टर है कि वो टारगेट किसको कर रहे हैं, बड़े-बड़े बिजनेसेस को नहीं, ना ना गलीबल इन्फॉर्म स्टूडेंट जो कैरियर वाइज स्ट्रगल कर रहे हैं, वैलिडेशन ढूंढ रहे हैं, इंस्पिरेशन की उनको दरकार है, वो सक्सेस के लिए शॉर्टकट ढूंढ रहे हैं और तभी उनको ऐसे इंसान मिल जाते हैं और वो उनकी बातों में आ भी जाते हैं कि 10 दिन में एमबीए 1 से 20 लाख रुपए तक महीने कमाने लगेंगे। स्टैनली, अरे 1 से 20 लाख रुपए कमाना इतना आसान होता तो ये जो 600 लोग Bindra के बिजनेस में काम कर रहे हैं वो क्यों घिसा रहे होते कुछ हजार रुपए के लिए, वो भी लखपति बन बैठते। अभी तक vivek bindra जैसे लोग इतने बड़े मोटिवेशनल स्पीकर बन कैसे जाते हैं? सवाल ये है कि हम में मोटिवेशन की इतनी कमी है या हम सही बनने के इतने अच्छे और इतने माहिर हैं। ये इंसान अपनी बीवी को मोटिवेट न कर पाया। खैर छोड़िए, शादी के बाद वाला मामला दूसरे पार्ट में देखते हैं। आज का ये वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा और जो नए व्यूअर्स हैं हमारे बेल आइकन को जरूर दबा दें। मिलते हैं अगले वीडियो में, आज के लिए बस इतना ही। आपका बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।